तीसरे चरण के रण में धुआंधार प्रचार चल रहा है। प्रधानमंत्री मोदी bareilly पहुंच चुके हैं, जहां वो एक रोड शो करेंगे और इस रोड शो के जरिए pm modi तीसरे चरण की सीट जैसे कि bareilly, शाहजहांपुर, लखीमपुर, सीतापुर जैसे जिलों के वोटर्स को साधने की कोशिश करेंगे। तीसरे चरण का द्वंद्व और तेज होने वाला है, जिसकी शुरुआत bareilly से हो रही है। रास्ते को बीजेपी कार्यकर्ताओं ने सजाया हुआ है। शंखनाद और डमरू बजाकर प्रधानमंत्री का स्वागत करने की तैयारी बीजेपी कार्यकर्ताओं ने की है। तो pm modi bareilly पहुंच चुके हैं। यहां से पीएम की हुंकार एक बार फिर सुनने को मिलेगी। bareilly से हमारे सहयोगी अनुपम मिश्रा इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनुपम, आपके पास आती हूं, वहां भीड़ बहुत ज्यादा है, बीजेपी कार्यकर्ता के साथ साथ आम जनता भी मौजूद है। और कितना इंतजार जिस जगह पर आप खड़े हैं वहां तक प्रधानमंत्री को आने में?
देखिए मेनका, सबसे बड़ी बात यह है कि पश्चिम के चुनावी रण के बाद अब सारा फोकस रुहेलखंड पर हो गया है। जिस तरीके से बदायूं और आंवला की सीट को लेकर के प्रधानमंत्री ने रैली की थी और उसके बाद bareilly में आज रोड शो है और पूरी तैयारियां हो गई है। हम कैमरामैन जगदीश गौतम से कहेंगे तस्वीरें दिखाएं, जहां जहां तक नजर जा रही है सिर्फ लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। बांके बिहारी मंदिर से आपको बता दें कि ये पूरा जो काफिला है प्रधानमंत्री के रोड शो का, वो यहाँ से 1.5 किलोमीटर का ये रोड शो पूरा करेंगे और इस रोड शो के दौरान लोगों की हुजूम भीड़ यहाँ पर है, बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर आए हुए हैं प्रधानमंत्री को देखने के लिए। सर, कहाँ से आप आए हैं?
मैं bareilly से ही हूँ।
क्या कहेंगे, प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, रोड शो है, किस तरीके से देख रहे हैं आप?
बहुत बढ़िया लग रहा है।
इस बार का चुनाव कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, और जीतेंगे ये मोदी।
क्या लग रहा है सर इस बार के चुनाव में आपको क्या लग रहा है?
400 पार।
मोदी जी आज आपके शहर में है, मोदी जी आपके शहर में है आज।
हाँ जी,
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। 400 पार।
क्या कह रही है मैडम?
बहुत बढ़िया लग रहा है। मेरी गुड़िया इंटरव्यू देना चाहिए। बहुत बढ़िया सर, हमारी बेटी मोदी की बहुत बड़ी फैन है, उनके लिए उपहार भी लेकर आई है। और बस बताओ, बड़ी होती क्या बनने की?
देखिए छोटे छोटे बच्चे भी, आप क्या कहेंगे?
हाँ, मोदी जी आए हैं तो आज सभी लोग इतने उत्साहित हैं कि सब जगह जगह पे सब जाम लगा हुआ है, लेकिन फिर भी सब लोग तोड़ते जा रहे हैं। इस बार 400 के पार हो जाएगी सरकार।
आप क्या कहेंगे?
ये कोचिंग छोड़ के आए हैं मोदी जी को देखने के लिए। कोचिंग भी नहीं गए बच्चे, बोले आज मोदी जी को देखेंगे, मोदी अंकल को। बताओ
किसको देखोगे आज?
मोदी जी को
देखने आए हो पापा के साथ?
कोचिंग छोड़ दी आज? पूछो।
हाँ।
कोचिंग भी नहीं।
अच्छा, मैडम ने आज पढ़ना नहीं है, आज मोदी अंकल को देखना है।
आज नहीं पढ़ना। मोदी अंकल को देखना।
देखिए और भी लोग हैं यहाँ पर। भाई साहब क्या कहेंगे आप, मोदी जी का रोड शो शुरू होने वाला है?
bareilly वालों सौभाग्य है कि नाथ नगरी में हमारे एक नमो हमारे भगवान योगी जी जिसको हम पूजा करते हैं वो bareilly में आ रहे हैं। ये हम लोग बहुत सौभाग्य की बात है। जो वर्ल्ड फेम है, जो पूरे संसार में चाहे वो हम bareilly नाथ नगरी में आ रहे हैं, हम लोग बहुत सौभाग्य की बात है।
क्या कहेंगे, प्रधानमंत्री यहाँ पर पहुंच गए, कुछ ही देर में रोड शो भी शुरू होने वाला है।
सबसे पहले जय श्री राम।
देखिए, बहुत खुशी है साहब आज, और मोदी जी की एक झलक पाने के लिए हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं और हमारी खुशी कोई ठिकाने नहीं है।
मतलब आप कैसे देख रहे हैं, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि दूर दूर तक जहां तक नजर जा रही है लोगों का हुजूम ही है।
जी
ये मोदी जी की शख्सियत है और इस बार 400 पार निश्चित है, निश्चित होना चाहिए। और ये नाथ नगरी की कृपा है मोदी जी के ऊपर और भोलेनाथ के ऊपर, और बाबा ने चाहा तो 400 पार ही होगा।
तो मेनका, आप सुन रही थी नाथ नगरी, ये bareilly को नाथ नगरी भी कहा जाता है, सुरमा यहाँ का मशहूर है।
जी
और सबसे बड़ी बात यह है कि bareilly में झुमका गिरा रे bareilly के बाजार में, ये सुना भी होगा आपने। और इसको लेकर जाहिर तौर पर आज ये कहा जा सकता है कि bareilly के बारे में ये कहावत मैं आपको बता दूं, एक मिनट मेनका मैं आपका लूंगा, कि झुमका गिरा रे bareilly के बाजार में ये क्यों कहा जाता है?
बिल्कुल
क्योंकि ये माना जाता है कि bareilly के बाजार में अगर किसी का झुमका गिर जाए तो इतनी भीड़ रहती है कि वो झुमका ढूंढ पाना मुश्किल है। और कैमरामैन जगदीश गौतम से कहूंगा जरा तस्वीर दिखा दें। आज इस रोड शो के दौरान भी इतनी भीड़ है कि bareilly को लेकर के वो जो कहावत है, वो जो बात है, वो सही साबित होती है। हमारे सहयोगी चितरंजन भी हमारे साथ है। चितरंजन, रोड शो शुरुआत होने वाली है, बस कुछ ही देर के बाद प्रधानमंत्री पहुंच गए हैं।
6:30 बजे करीब मोदी जी आ जाएंगे एयरपोर्ट और उसके बाद ये जो रूट है 1.2 किलोमीटर का उससे जाएंगे और शहीद पार्क से जो अरोरा वहाँ खत्म होगा। और इस बीच में भारी संख्या में लोग उपस्थित हैं, छतों पे लोग पहुंचे हुए हैं और सारे लोग मोदी जी को देखने के लिए आतुर हैं। बच्चे, छोटे छोटे बच्चे भी आए हैं और बहुत सारा क्राउड यहाँ पर उपस्थित है और लगातार वो ये प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी मोदी को देख लिया जाए। और
सियासी मायने के अगर तौर पर इस रोड शो को देखा जाए तो रुहेलखंड में कितना मुफीद साबित होने वाला है भाजपा के लिए, कार्यकर्ताओं के लिए, नेताओं के लिए रोड शो?
देखिए, अभी जो बात थी रोड शो के जरिए जो रोहिलखंड में bareilly सीट थी वो कुछ कमजोर दिखाई दे रही थी और उसी को लेकर मोदी जी ने ये प्लान किया है और इस सीट को किसी भी तरीके से नहीं हारना चाहती है और इसीलिए यहाँ से जो छत्रपाल गंगवार मैदान में है और उनके लिए वोट कराने के लिए ये अपील करेंगे। और उन जो मोदी जी अपनी जिस कार में सवार होंगे उसमें छत्रपाल गंगवार और मुख्यमंत्री जी और संतोष गंगवार, तो ये चार चेहरे रहेंगे और उसी को लेकर सारे जनता यहाँ पर उपस्थित है और लोग यहाँ देखने के लिए भारी संख्या में लोग
जी।
मेनका,
आए हुए हैं।
अनुपम चितरंजन से आप ये भी पूछिए कि इससे पहले भी जब प्रधानमंत्री bareilly पहुंचे थे तो वहां पर उन्होंने संतोष गंगवार से मंच पर बात भी की थी।
आप सुन रही थी किस तरीके से ये हमारे स्थानीय संवाददाता जो बता रहे थे। जी जी
संतोष गंगवार नाराज बताए जा रहे हैं, खासकर उनके समर्थक जो हैं पार्टी के अंदर वो नाराज बताए जा रहे हैं। आज गाड़ी पर संतोष गंगवार की भी मौजूदगी bareilly से बीजेपी कैंडिडेट के साथ साथ, क्या ये एक मैसेज देने की कोशिश होगी कि हम सब साथ हैं, कोई नाराजगी नहीं है? और दूसरी तरफ इसका कितना असर होगा और bareilly में पीएम के रोड शो का किन किन और जिलों पर असर होगा?
मेनका स्टूडियो से सवाल कर रही है कि संतोष गंगवार बताया जा रहा है जब टिकट को घोषणा हुई थी उस वक्त नाराज बताए जा रहे थे, प्रधानमंत्री ने भी मंच पर उनसे बातचीत की थी। आज जब गाड़ी में साथ में होंगे तो क्या माना जाए, एक बड़ा मैसेज यहाँ पर bareilly की जनता को देना होगा।
देखिए, bareilly में संतोष गंगवार 8 बार सांसद रहे हैं और उनका हर समाज में अच्छा महत्व रहा है। तो वो जो कमी रह गई थी, क्योंकि इनकी एज हो रही थी और एक अगली पीढ़ी के लिए एक इस सीट को आगे बढ़ाना चाहते थे, तो भाजपा ने गंगवार को ही टिकट दिया है और उसी को लेकर संतोष गंगवार की जो कुछ मनमुटाव था उसको योगी आदित्यनाथ प्रदेश अध्यक्ष लोग पहुंचे थे और उन्होंने इस बात को तैयारी कर ली थी और ये कहा था कि किसी भी तरीके से संतोष को नहीं छोड़ना है और संतोष जी को आगे रखते हुए ही पूरा मैसेज देना है। तो आज वही मैसेज जो है प्रधानमंत्री जी के साथ में संतोष जी रहेंगे और उसमें सतपाल गंगवार और मुख्यमंत्री रहेंगे। तो किसी भी तरीके से कोई भी
इनका बड़ा अपडेट आ रहा है, कुछ ही देर में रोड शो शुरू होने वाला है। जो वाहन है आपको बता दें कि वो लगा दिया गया। मैं कैमरामैन जगदीश से कहूंगा एक बार जरा रोड की तस्वीरें वो दिखाएं कि किस तरीके से पुलिस और तमाम जो आला अधिकारी है वो वहां पर मोर्चा ले लिया है और देखिए किस तरीके से वहां पर तमाम तैयारियां जो है वो पूरी हो गई है। यानी कि अब से थोड़ी देर बाद बस कुछ ही मिनटों का इंतजार है, क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ bareilly की जनता मौजूद है, बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। प्रधानमंत्री की एक झलक पाने के लिए बहुत सारे लोग आए हुए हैं। सर, कहां से आप आए हैं, क्या कहेंगे आप?
मैं bareilly से ही हूँ।
प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, कुछ ही देर में रोड शो भी शुरू होने वाला है।
सर बहुत अच्छा लग रहा है और ये सुनामी है, मोदी जी का प्यार है, इसलिए हम लोग काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। और अब की बार 400 पार लोग कहते हैं ईवीएम होती है, ईवीएम ये है हो रही, देखिए आप।
ठीक है अनुपम, लौटेंगे आपके पास।
जरूरत ही नहीं है।
जैसे ही प्रधानमंत्री का काफिला नजर आए आप इशारा कीजिएगा, आपके पास लौट आएंगे।
जी मेनका।
बड़ी संख्या में बीजेपी के कार्यकर्ता, आम जनता प्रधानमंत्री के दीदार के लिए bareilly की सड़कों पर मौजूद है। पीएम का रोड शो होना है, जाहिर सी बात है bareilly के साथ साथ कई और लोकसभा क्षेत्रों पर पीएम निशाना साधेंगे। रुहेलखंड को पूरे साधने की कोशिश प्रधानमंत्री की आज होगी इस रोड शो के जरिए। दूसरे चरण का मतदान संपन्न। यूपी की 8 सीटों पर अब तक 52.64% वोटिंग। उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में रिकॉर्ड। संभल की रैली में सीएम योगी का बड़ा बयान, कुछ लोग वंदे मातरम नहीं गाते, ऐसे लोगों को जवाब देना होगा, कसाईयों के हाथ में गोमाता को देने की साजिश। संभल से सीएम योगी ने राहुल गांधी पर और प्रियंका गांधी पर हमला किया, कहा सुना है भाई बहन अयोध्या जाने वाले हैं, पहले कहते थे राम है ही नहीं, आज कहते हैं राम सबके हैं।
बिहार के अररिया में pm modi की जनसभा, पूर्व पीएम मनमोहन सिंह पर साधा निशाना, कहा मनमोहन सिंह का देश के संसाधनों पर मुसलमानों का पहला हक बताने वाला वीडियो आया है, कांग्रेस ने चुप्पी साधी। bareilly पहुंचे pm modi, थोड़ी देर में रोड शो की शुरुआत होगी। सीएम योगी आदित्यनाथ भी पीएम के साथ मौजूद। बाराबंकी में कांग्रेस नेता पीएल पुनिया का बयान, कहा दूसरे फेज में भी इंडिया गठबंधन को बढ़त, बीजेपी का सुपड़ा साफ होगा। प्रयागराज में बीएसपी नेता आकाश आनंद का बड़ा बयान, कहा सरकार से नाराज लोग वोट की ताकत से बदला लें, नाइंसाफी करने वाली सरकार को उखाड़ फेंकें। बदायूं में एसपी नेता शिवपाल यादव का सीएम योगी पर जोरदार हमला, कहा मुख्यमंत्री कपड़े संत जैसा पहनते हैं लेकिन व्यवहार संत जैसा नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को राहत दी, ईवीएम वीवीपैट को लेकर दाखिल की गई याचिकाएं खारिज हुई। अदालत ने कहा यह मसला हमेशा के लिए रुक जाना चाहिए। मोदी ने कहा विपक्ष के सपने टूटे। ईवीएम पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर pm modi ने कहा कि लोकतंत्र के लिए विजय का दिन, बैलेट से गरीब का हक लूटा जाता था। दूसरे चरण के मतदान को लेकर डीजीपी प्रशांत कुमार का बयान, सभी 8 सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से हुआ मतदान। प्रयागराज में डिलाइट बेकरी में आग लग गई, कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। मेरठ में स्पेशल कंट्रोल रूम से चुनाव पर नजर, वेबकास्टिंग के जरिए हर पोलिंग बूथ की हो रही निगरानी, शिकायतों का तुरंत हो रहा निराकरण। अमरोहा में शादी से पहले दूल्हा ने मतदान किया, लोगों से मतदान की अपील की। अमरोहा में मतदान करने पहुंची बुजुर्ग महिला की मौत, मतदान के बाद जमीन पर गिरने से मौत। अमरोहा के पूर्व सांसद देवेंद्र नागपाल ने अपने परिवार के साथ किया मतदान, जनता का जताया आभार। मेरठ में पोलिंग सेंटर पर कुछ वक्त के लिए बत्ती गुल हो गई, मतदाताओं ने टॉर्च की रोशनी में डाला वोट। बागपत में घोड़ी चढ़ने से पहले दूल्हे ने किया मतदान, लोगों से वोट डालने की अपील की। बुलंदशहर में शादी के जोड़े में दुल्हन ने वोट डाला, लोगों से भी मताधिकार के इस्तेमाल की अपील की। अमरोहा में क्रिकेटर मोहम्मद शमी ने डाला वोट, कहा शिक्षा, स्वास्थ्य और विकास के मुद्दे पर किया मतदान। हाथरस में करबला रोड पर जलभराव से लोग परेशान, सड़क पर जाम लगाकर किया प्रदर्शन, मतदान के बहिष्कार का किया ऐलान। बाबा रामदेव पहुंचे वृंदावन, देश हित में वोट डालने की अपील की। कुशीनगर में युवक की हत्या का पुलिस ने खुलासा किया, 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया। कप्तानगंज थाना क्षेत्र में हुई वारदात। बहराइच में उर्स मेले का लगा झूला टूट गया, हादसे में एक बच्ची का हाथ टूटा, जरवल थाना क्षेत्र का मामला।
मैनपुरी के भोगांव विधानसभा में डिंपल यादव ने किया प्रचार, लोकतंत्र और संविधान बचाने के नाम पर मतदाताओं से वोट डालने की अपील की। शामली में पुलिस और गोकश के बीच एनकाउंटर, मुठभेड़ के दौरान गौतस्कर इमरान गिरफ्तार, एक सिपाही भी गोली लगने से जख्मी हुआ। कैराना कोतवाली क्षेत्र का मामला। देवरिया में पुलिस का एक्शन, गांजा तस्कर सुभाष प्रसाद अकील अहमद को पुलिस ने किया गिरफ्तार। मुजफ्फरनगर में मेडिकल की छात्रा का शव रेलवे ट्रैक के किनारे मिला, परिजनों ने सहपाठी पर हत्या का आरोप लगाया। छात्रा मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज से कर रही थी एमबीबीएस। गाजीपुर में सपा प्रत्याशी अफजाल अंसारी का बयान, मोदी सरकार का पतन निश्चित, हर जगह हार रही बीजेपी। नोएडा से बीजेपी के उम्मीदवार महेश शर्मा ने वोट डाला, लोगों से ज्यादा से ज्यादा मतदान की अपील की। गौतम बुद्ध नगर के बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर महेश शर्मा ने चुनाव में अपनी जीत का दावा किया। न्यूज़ 18 से खास बातचीत के दौरान कहा कि समाजवादी पार्टी हारेगी। मथुरा में बीजेपी विधायक श्रीकांत शर्मा ने परिवार के साथ वोट कास्ट किया, देश हित में मतदान की अपील की। मथुरा से बीजेपी उम्मीदवार हेमा मालिनी ने चुनाव में अपनी जीत का भरोसा जताया, कहा देश की जनता बीजेपी के साथ। loksabha chunav के दूसरे चरण में आज 13 राज्यों की 88 सीटों पर वोटिंग। वायनाड से राहुल गांधी तो मथुरा से हेमा मालिनी की प्रतिष्ठा दांव पर। दूसरे चरण के मतदान को लेकर pm modi, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने पोस्ट किया, लोकतंत्र के महापर्व में सभी से अपनी जिम्मेदारी निभाने की अपील की। गाजियाबाद के कौशाम्बी स्थित यशोदा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के सीएमडी डॉक्टर पीएन अरोड़ा और उपासना अरोड़ा ने किया मतदान, लोगों से ज्यादा से ज्यादा वोट डालने की अपील की। यशोदा हॉस्पिटल ने वोट करने वालों को afford plan health card free में देने का किया ऐलान। मेरठ से बीजेपी उम्मीदवार अरुण गोविल ने अपनी जीत का दावा किया, कहा देश में फिर बनेगी बीजेपी की सरकार। केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह ने गाजियाबाद में वोट डाला। न्यूज़ 18 से केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह ने कहा कि बीजेपी जीत रही है। कासगंज में तेज रफ्तार कार पोल से टकराई, हादसे के बाद कार में आग लग गई, मां बेटे की जिंदा जलकर मौत, एक घायल। मथुरा के जिला संयुक्त चिकित्सालय की फार्मेसी में आग लग गई, शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका, फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। आजमगढ़ के अतरौलिया में बेकाबू पिकअप की चपेट में आए स्कूटी सवार, हादसे में बेटे की मौत, पिता की हालत गंभीर। चित्रकूट में पुलिस को मिली बड़ी सफलता, 10 साल से फरार बदमाश को किया गिरफ्तार, तमंचा और कारतूस बरामद। हापुड़ पुलिस ने चेकिंग के दौरान फर्जी सीबीआई इंस्पेक्टर को गिरफ्तार किया, 100 से ज्यादा फर्जी आईडी कार्ड बरामद। गोरखपुर में 2 दिवसीय ट्रैवल मार्ट का समापन हुआ, देश विदेश से सैलानी पहुंचे, यात्रियों ने कई पर्यटन स्थलों का दौरा किया। अलीगढ़ में निर्वाचन अधिकारी विशाखा अय्यर ने लाइन में लगकर वोट डाला, लोगों से वोट डालने की अपील की। अयोध्या में पुलिस ने चेकिंग के दौरान 93 नाबालिग बच्चों को एक बस से बरामद किया। सहारनपुर के देवबंद जा रही थी बस, सभी बच्चों को पूछताछ के लिए पुलिस लाइन लाया गया।
बागपत में मतदान को लेकर दिखा उत्साह, सुबह से ही दिखी लंबी कतार। अमरोहा में मतदान केंद्र के अंदर मोबाइल ले जाने को लेकर कांग्रेस प्रत्याशी दानिश अली और पुलिस में नोकझोंक। दानिश अली पोलिंग बूथ पर पहुंचे थे मोबाइल लेकर, पुलिसकर्मी के विरोध पर बहस शुरू हो गई। मेरठ में अस्पताल से मतदान करने पहुंचा एक दंपति दिल्ली के अस्पताल में भर्ती थे, सिर्फ वोट डालने के लिए पहुंचे। नोएडा के डीएम मनीष कुमार वर्मा ने सुबह सुबह पत्नी के साथ किया मतदान। बुलंदशहर से बीजेपी के प्रत्याशी भोला सिंह ने वोटिंग की।
देखिए कितना अच्छा लग रहा है।
दूसरे चरण का मतदान जारी, वोटर्स में भारी उत्साह। यूपी की 8 लोकसभा सीटों पर अब तक करीब 44% से ज्यादा मतदान। बिहार के अररिया में pm modi की जनसभा, पूर्व पीएम मनमोहन सिंह पर साधा निशाना, बोले मनमोहन सिंह का देश के संसाधनों पर मुसलमानों का पहला हक बताने का वीडियो आया सामने, कांग्रेस ने साधी चुप्पी। bareilly में pm modi का रोड शो, करीब 1.5 किलोमीटर के रोड शो में सीएम योगी मौजूद रहेंगे, जगह जगह कार्यकर्ता करेंगे पुष्प वर्षा। बाराबंकी में कांग्रेस नेता पीएल पुनिया का बयान, बोले दूसरे फेज में भी इंडी गठबंधन को बढ़त, बीजेपी का होगा सुपड़ा साफ। प्रयागराज में बीएसपी नेता आकाश आनंद का बड़ा बयान, बोले सरकार से नाराज लोग वोट की ताकत से इन्हें बदला, नाइंसाफी करने वाली सरकार को उखाड़ फेंकें। बदायूं से एसपी नेता शिवपाल यादव का सीएम योगी पर जबरदस्त हमला, बोले मुख्यमंत्री कपड़े संत जैसा पहनते हैं लेकिन उनका व्यवहार और ज्ञान संतों जैसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को बड़ी राहत दी है, ईवीएम और वीवीपैट के खिलाफ सभी याचिकाएं खारिज। सुप्रीम कोर्ट के सख्त निर्देश, कहा हमेशा के लिए इस मुद्दे पर लगना चाहिए विराम। pm modi बोले फैसले से विपक्ष के सपने टूटे। ईवीएम पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर pm modi ने कहा लोकतंत्र के लिए विजय का दिन, बैलेट से गरीब का हक लूटा जाता था। दूसरे चरण के मतदान को लेकर डीजीपी प्रशांत कुमार का बयान, सभी 8 सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा मतदान। प्रयागराज में डिलाइट बेकरी में लगी आग, कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया, करेली इलाके का मामला। मेरठ में स्पेशल कंट्रोल रूम से चुनाव पर नजर, वेबकास्टिंग के जरिए हर पोलिंग बूथ की हो रही निगरानी, शिकायतों का तुरंत हो रहा निस्तारण। अमरोहा में शादी से पहले दूल्हे ने किया मतदान, लोगों से मतदान की अपील की। हाथरस में करबला रोड पर जल जमाव से लोग परेशान, सड़क पर जाम लगाकर प्रदर्शन किया, मतदान के बहिष्कार का।
मुस्लिम पहले हकदार पर 24 में आर पार। मनमोहन का पुराना बयान, शुरू हुआ सियासी घमासान। किसका हक किसके पास, कांग्रेस के गले की फांस। मनमोहन सिंह के पुराने बयान पर सियासी बहस। फिरोजाबाद के गांधी पार्क से चुनाव एक्सप्रेस शाम 7:55 पर।
आप देख रहे हैं news 18 Uttar Pradesh Uttarakhand.
Break के बाद खबर नैनीताल से, जहां जंगल की आग अब आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। नैनीताल के पास हाईकोर्ट कॉलोनी की तरफ आग लगी, लेकिन वो भी वन अधिकारी मौके पर, एक भी वन अधिकारी मौके पर नहीं दिखा। फायर ब्रिगेड के कर्मचारी जरूर कोशिश करते दिखे, आग पर कंट्रोल करने की कोशिश हुई, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। आग आबादी वाले इलाकों तक पहुंच रही है। हाईवे पर भी आग की लपटें अब साफ साफ दिखने लगी हैं। नैनीताल की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। नैनीताल और भीमताल के जंगलों में आग हर तरफ देखने को मिल रही है। बोटिंग भी बंद कर दी गई है। हेलीकॉप्टर से आग बुझाने की अब बात कही जा रही है, जब आग बेकाबू हो गई है, जब हालात बेकाबू होते हुए दिख रहे हैं। नैनीताल के ओखलकांडा, बेताल घाट, बजून मंगोली के जंगल भी आग की चपेट में हैं।
आग जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। ये देख सकते हैं किस तरह से जंगल धधक रहे हैं पाइंस के पास। इसी तरीके से पूरा जो जंगल है वहाँ पर आग लगी है। नीचे देख सकते हैं आग की वजह से जो पर्यटक हैं उनको आवाजाही की दिक्कतें आ रही हैं और जो जाम है वो लंबा लग रहा है। रोका जा रहा है गाड़ियों को कि आप आग की तरफ ना जाएं ताकि कोई एक बड़ी दुर्घटना ना हो। ये देख सकते हैं कि किस तरह से इस तरफ जो जंगल है वो धधक रहे हैं लगातार। जो 15 दिनों से इसी तरीके से आग का कहर पूरे नहीं।
दिल्ली के विजय चौक पर मॉक ड्रिल किया गया। संसद की सुरक्षा को लेकर यह मॉक ड्रिल था। इस मॉक ड्रिल में हेलीकॉप्टर का भी इस्तेमाल किया गया। यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। खबरों का सिलसिला ब्रेक के बाद भी जारी है।